हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से नई वीडियो के प्रेडिक्शन के साथ। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है Adelaide Strikers versus Perth Scorchers के बीच में जो bbl का मैच खेले जाने वाला है उसके बारे में फुल डिटेल में एनालाइज करने वाला हूं। हर एक प्लेयर का अपडेट कि कौन से प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग में रखना है, कौन से प्लेयर को स्मॉल लीग में, कौन से प्लेयर को मिनी जीएल में। वीडियो के एंड में मैं आपको छह ग्रैंड लीग टीमें प्लस में एक स्मॉल लीग टीम प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि लगातार अपडेट आपको इस चैनल से प्रोवाइड होते रहे। फाइनल टीम मैं आपको telegram channel पे डाल दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है। लाइनअप में अगर कोई चेंजमेंट होगा तो फाइनल अपडेट आपको telegram channel पे मिल जाएगी। नॉन कटिंग के लिए telegram channel आपके लिए इंपॉर्टेंट है, फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें। तो यहाँ पर क्या रहने वाला है, Perth Scorchers versus Adelaide Strikers के बीच में जो bbl का मुकाबला खेले जाने वाला है ग्यारह बजे, तो उसका फुल डिटेल में मैं आपको एनालाइज करने वाला हूं। तो एक बार पिच की बात कर लेते हैं। एडिलेड की पिच है और यहाँ पर हमेशा रन बहुत ज़्यादा बनते हैं। यहाँ पर अगर मैं एवरेज स्कोर बताऊं तो आपको एक सौ अस्सी से एक सौ पिचासी का एवरेज स्कोर रहने वाला है और यहाँ पर पिच है वो थोड़ी सी बैटिंग की रहने वाली है। तो इसी प्रकार से हम टीम क्रिएट करने वाले हैं, इसी प्रकार से प्लेयरों को सेलेक्ट करेंगे। तो फटाफट से वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो वीडियो को फटाफट से लाइक ज़रूर कर देना। तो यहाँ से सबसे पहले विकेट कीपर की बात कर लेते हैं। यहाँ पर एलेक्स कैरी की तो मैंने आपको पिछले मैच में बताया था कि इसने सिर्फ एक ही मुकाबला खेला है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में, आपके लिए नॉन कटिंग विन करवा सकता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर बावन बयासी पॉइंट यहाँ पर लिए हैं। नीचे अगर मैं बात करूँ जोश इंग्लिश की, तो आप इसका भी देख सकते हो परफॉर्मेंस ठीक अच्छा गजब का परफॉर्मेंस कर रहा है। अगर इसके रिसेंट के चार मुकाबले देखें तो एक मुकाबले में थोड़ा सा फ्लॉप रहा है, लेकिन बाकी के सभी मुकाबले आप देखोगे बैक टू बैक गजब का परफॉर्मेंस करता चल रहा है, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ से क्रिस लोएन शायद इस मुकाबले को खेल सकते हैं, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। कैप्टन वो इस कैप्टनसी के लिए भी आपके लिए बेस्ट पिक आप देख सकते हो, बैक बैक टू बैक मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर कर रहा है। ए ओस को तो आपको ट्राई करना ही पड़ेगा क्योंकि नीचे और कोई बैटिंग है नहीं, ए ए टर्नर है, आपको इसको भी लेना पड़ेगा। और यहाँ पर नीचे अगर मैं अगला प्लेयर की बात करूँ कैमरन ग्रीन कैमरन की, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो या ड्रॉप भी कर सकते हो, लेकिन आप इसको ट्राई कर लेना। ये वन डाउन थ्री डाउन या ओपनिंग बैट्समैन है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना। नीचे अगर मैं बात करूँ अगला प्लेयर जो रहने वाला है, इसका परफॉर्मेंस रीसेट के दो मैच देखोगे इसमें गजब का परफॉर्मेंस है, पिछले मुकाबले में फ्लॉप रहा था, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पर और कोई प्लेयर है नहीं। यहाँ पर ऑलराउंडर की बात करूँ तो टीम है ट्रेविस हेड को आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन दो ही मुकाबले खेले हैं, ओपनिंग बैट्समैन है, आप इसको ट्राई ज़रूर करना। ग्रैंड लीग हो चाहे स्मॉल लीग हो, आप इसको ज़रूर ट्राई करना। एम शॉट तो आपके लिए है कैप्टन वॉइस कैप्टनसी के लिए। नीचे मैं बात करूँ एगर की, तो आप इसको ड्रॉप करके चल सकते हो। इसकी जगह आप एरोन को ट्राई कर सकते हो क्योंकि एरोन का परफॉर्मेंस भी गजब का है। आप यहाँ पर देख सकते हो कंटिन्यू यहाँ पर पिछले मुकाबले में एक सौ उन्नीस पॉइंट, बाकी के दो मुकाबलों में फ्लॉप रहा था, लेकिन बाकी के बैक टू बैक मैचों में परफॉर्मेंस करता रहता है, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। आपके लिए जो कोलिन डी को आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अगर आप एरोन को ट्राई नहीं करना चाहते तो बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो एच थॉमसन का जो एच थॉमसन के जो स्टार्टिंग के मैच थे उसमें इसने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, लेकिन अभी बैक टू बैक फ्लॉप रहा है, तो आप इसको ट्राई मत करना। इसकी जगह आप एगर को आप ले सकते हो। एंड्रू टाई की बात करूँ तो एंड्रू टाई को आप वॉइस कैप्टनसी में चले जाना या कैप्टनसी में भी आप ट्राई कर सकते हो। कैप्टन आप एंड्रू टाई वॉइस कैप्टन आप जैसे कि एम शॉट के साथ चले जा सकते हो, ठीक है। ये यहाँ पर प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। आगे अगर मैं बात करूँ जेसन की तो आप इसको भी ज़रूर पिक कर सकते हो। बाकी यहाँ पर आपके लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है वो मैं आपको बता देता हूँ। आप मॉरिस को ले सकते हो, ठीक है। और एक आपका जो प्लेयर है मैथवे किली, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आप प्लेयर ट्राई कर सकते हो। अब हम चलते हैं बैक टू बैक जो हमारी ग्रैंड लीग की टीमें रहने वाली है वो मैं आपको बैक टू बैक दिखा देता हूँ। मैंने ये सभी टीमें बैटिंग अकॉर्डिंग बनाई है, तो आप यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में अपने हिसाब से बॉलिंग बैटिंग सेक्शन में ड्रॉप करके एक दो प्लेयर, जैसे यहाँ पर कैमरन को ड्रॉप कर देना, ए होस को ड्रॉप कर देना, किसी में ए टर्नर को ड्रॉप कर देना, इनकी जगह आप बॉलिंग सेक्शन नीचे के उठा लेना, आपके लिए बहुत बेस्ट रहने वाला है। तो यहाँ पर जो रहने वाला है नंबर एक की ग्रैंड लीग टीम में यहाँ पर बताता हूँ जो कैप्टन मेरा रहने वाला है, यहाँ पर M Short vice captaincy A Andrew A Andrew Tye के साथ जाने वाला हूँ। यहाँ पर मैंने जो ट्राई किया है, अगर मैं बात करूँ Alex Carey, Josh Inglis, A Hose, Cameron, A Turner, Chris Lyon, Tim Head और यहाँ पर जेसन एच थॉमसन, ये मेरी नंबर एक की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है। तो एक जीएल टीम हमारी हो चुकी है। अब हम बात करते हैं जो हमारी नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम रहेगी वो, इसमें मैंने कैप्टनसी यहाँ पर एंड्रू टाई को ट्राई किया है, वो इस कैप्टनसी एम शोट के साथ जाने वाला हूँ। और यहाँ पर ऊपर दोनों जो विकेट कीपर हैं दोनों को यहाँ पर लेके चला हूँ। तो ये टीम हमारी नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम रहेगी। अब मैं आपको बैक टू बैक नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम दिखा देता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर तीन नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम में मैंने एलेक्स कैरी को ट्राई किया है ओनली ऊपर विकेट कीपर के लिए। इंग्लिश को मैंने ड्रॉप कर दिया है। यहाँ पर कैप्टनसी एलेक्स कैरी के साथ जाने वाला हूँ, वो इस कैप्टनसी एगर के साथ जाने वाला हूँ। कैमरन है, ए टर्नर है, ए होस है और एरोन है, एम सोट है, कोलिन डी है और जेसन है, एंड्रू टाई है और यहाँ पर एच एच थ्रोनसन यहाँ पर रहने वाला है। ये मेरी नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है। तो तीन जीएल टीम मैंने आपको बैक टू बैक करवा दी है और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करके रखे। फाइनल टीम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, लिंक जो दे रखा है टेलीग्राम चैनल चैनल का, उसमें ज़रूर ज्वाइन होना। फाइनल अपडेट में कोई भी चेंजमेंट होगा तो आपको अपडेट मैं करता रहता हूँ। तो नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम हमारी ये रहने वाली है। अगर हम मैं बात करूँ नंबर चार की ग्रैंड लीग में मैंने लगभग कैप्टनसी एम सोट को देने वाला हूँ। यहाँ पर नंबर चार की ग्रैंड लीग में आप जो वॉइस कैप्टनसी चेंज कर सकते हो, यहाँ पर एंड्रू टाई को ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर एस थॉमसन को यहाँ पर ट्राई किया है। यहाँ पर ऊपर जो बैटिंग ऑर्डर है मैंने पर्थ स्कॉर्चर्स के यहाँ पर ट्राई किए हैं तीनों। यहाँ पर जो बैटिंग ऑर्डर है ऊपर यहाँ पर एम सोट, एरोन, जेफ्रो और यहाँ पर सी बबायो, यहाँ पर एंड्रू टाई और डब्लू एगर को मैंने ट्राई किया है। ये मेरे नंबर चार की जीएल टीम रहने वाली है। अब हम बात करते हैं जो हमारी नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम रहेगी, उसमें नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम में मैंने यहाँ पर नीचे जो कॉम्बिनेशन ट्राई किया है, यहाँ पर ऑलराउंडर की तरफ कॉम्बिनेशन ट्राई किया है। कैप्टनसी मैंने एरोन को ट्राई किया है, वॉइस कैप्टनसी एम सोट को देने वाला हूं। तो ये मेरी फाइनल पाँच नंबर की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है। अब हम बात करते हैं जो हमारी फाइनल ग्रैंड लीग की टीम रहेगी उसमें, तो यहाँ पर Alex Carey, Josh Inglis, A Turner, ये थोड़ी सी रिस्की टीम है। यहाँ पर कैप्टनसी एंड्रू टाई को ट्राई किया है, डब्लू एगर को वो इस कैप्टनसी के लिए देने वाला हूँ। यहाँ पर एक प्लेयर पे मैंने ऑलराउंडर में रिस्क लिया है और यहाँ पर दो मेरे रिस्की प्लेयर हैं, ठीक है। ये मेरी final six grand league team हो चुकी है। अब हम बात करेंगे जो हमारी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी ऑल फैंटेसी ऐप के लिए। तो फटाफट से वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, दोनों प्लेयरों को यहाँ से ट्राई करूँगा। बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ, अगर क्रिस लोयन खेलते हैं तो यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं, अगर नहीं खेलते तो यहाँ पर ए ओस को ट्राई करूँगा, ए टर्नर और कैमरन, ठीक है, ये मेरे रहेंगे। यहाँ पर ऑलराउंडर की बात करूँ, एम सोट और टीम हेड को यहाँ पर एरोन को, ठीक है, तीन यहाँ पर ऑलराउंडर के साथ जाने वाला हूँ। बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ, यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ पर डब्लू एगर और एंड्रू टाई को ट्राई करने वाला हूँ। यहाँ पर नीचे आपके लिए जो दो ये जो दो बैट बॉलिंग ऑर्डर है, आप इनको दोनों को लेके चल सकते हो या एक को लेके चल सकते हो। यहाँ पर एल मॉरिस को मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ। यहाँ पर अगर आप चेंजमेंट कर सकते हो तो यहाँ पर विकेट कीपर के तौर पर आप एलेक्स कैरी को ड्रॉप कर लेना, अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं तो यहाँ पर आप इस बॉलिंग सेक्शन के साथ चले जाना। अगर मैं यहाँ पर कैप्टनसी की बात करूँ, कैप्टन मेरा एम सोट रहने वाला है, वो इस कैप्टन एंड्रू टाई यहाँ पर रहने वाला है। ये टीम मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, तो ये टीम के साथ मैं जाने वाला हूँ। अगर चेंजमेंट मैं आपको telegram channel पे अपडेट कर दूंगा, फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके रखें, वीडियो को फटाफट से लाइक कर ले। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।